दोस्तों, आज किस क्लास में हम bihar deled entrance exam 2023 के लिए reasoning के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। दोस्तों, इससे पहले हम ऑलरेडी 25 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। यदि दोस्तों आपने उन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया है तो दोस्तों आप लोग चैनल पर जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप लोग क्वेश्चंस देख सकते हैं जो हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। ये क्वेश्चंस दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए प्लीज़ दोस्तों आप लोग इन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए आज की इस क्लास में जो क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए तो आज के इस क्लास में दोस्तों टोटल टेन क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से सॉल्व करेंगे थर्टी फाइव तक। देखिए यहाँ पर आप लोग क्वेश्चंस देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने आपको कई बार बताया है, इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये दोस्तों संख्याओं के एक पैटर्न को फॉलो करता है और उसी पैटर्न को दोस्तों हमें चेक करना होता है। अब दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक नियम भी होता है। जैसे मान लीजिए दोस्तों किसी बॉक्स में तीन कॉलम बने हुए हैं, तो इसका नियम क्या कहता है दोस्तों कि हमें इसमें जो है ना स्टार्टिंग के दो कॉलम के पैटर्न को चेक करना होता है। यदि दोस्तों स्टार्टिंग के जो दो कॉलम है, यदि ये सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है तो थर्ड कॉलम भी दोस्तों सेम पैटर्न को फॉलो करेगा और इन दोनों ही पैटर्न को फॉलो करते हुए हमें थर्ड कॉलम का आंसर निकाल देना होता है। अब मान लीजिए दोस्तों किसी बॉक्स में चार कॉलम बना हुआ है तो उसमें स्टार्टिंग के तीन कॉलम का पैटर्न चेक करेंगे। यदि दोस्तों तीनों कॉलम सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है तो हम आगे बढ़ेंगे और फोर्थ कॉलम का आंसर निकालेंगे सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए। ठीक है ना, ये नियम कहता है। देखिए ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दोस्तों फर्स्ट कॉलम में स्टार्टिंग के जो तीन बॉक्स बने हुए हैं, इन तीनों में जो नंबर्स है दोस्तों इनको आप प्लस कर दीजिए। ठीक है ना, तीन दो पाँच सात और पाँच बारह होता है। ठीक है ना, इज इक्वल टू ट्वेल्व। अब दोस्तों हमें जो है यहाँ पर फिफ्टीन दिया हुआ है, तो देखिए क्या करते हैं। अब सेकंड कॉलम में जो नंबर्स दिए हैं इनको आप प्लस कर लीजिए स्टार्टिंग के तीन बॉक्स के, पाँच चार नौ, नौ और छः पंद्रह। ठीक है ना, और थर्ड कॉलम में भी सेम जो नंबर्स है इनको प्लस कर लीजिए स्टार्टिंग के तीन नंबर्स को, चार तीन सात, सात और दो नौ। अब दोस्तों हमें क्या करना है, देखिए इसमें दोस्तों मान लीजिए हम तीन प्लस करते हैं तो सेम नंबर्स को इसमें भी हमें प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि इस तरीके के पैटर्न होते हैं और सेम हमें रखना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप चीज़ एक नोटिस करेंगे कि जब हम इसमें तीन प्लस करते हैं तो ये हमारा पंद्रह हो जाता है, और दोस्तों इसमें तीन प्लस करते हैं तो ये हमारा अठारह हो जाता है। देखिए यहाँ पर पंद्रह भी है और अठारह भी है। तो इसी तरीके से दोस्तों सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए ना, ये देखिए ये हमारा पैटर्न बन रहा है। इसमें तीन हमने प्लस किया है फर्स्ट कॉलम में और सेकंड में भी तीन किया है, तो थर्ड में भी दोस्तों हम तीन प्लस कर देंगे। ठीक है ना, हमारा आंसर आ जाएगा चार तीन सात, सात दो नौ, नौ और तीन बारह। देखिए ऑप्शन सी हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दोस्तों हमें क्या करना है, फर्स्ट कॉलम में स्टार्टिंग के जो तीन बॉक्स है और इन तीनों में जो नंबर्स है, इन तीनों को दोस्तों आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए आठ चौक बत्तीस और बत्तीस को दोस्तों जब आप नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा दो सौ अट्ठासी आ रहा है। अब दोस्तों क्या सेम पैटर्न को सेकंड कॉलम भी फॉलो कर रहा है, इसी तरीके से हम चेक कर लेते हैं। स्टार्टिंग के जो तीनों नंबर्स हैं इनको हम दोस्तों मल्टीप्लाई कर देते हैं। सात पचे पैंतीस, पैंतीस को दोस्तों जब आप सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ दस आएगा। अब देखिए दोस्तों सेकंड कॉलम भी हमारा सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं हमारा नियम क्या कहता है कि यदि किसी तीन सॉरी यदि किसी बॉक्स के तीन कॉलम बने हुए हैं तो यदि दोस्तों हमें स्टार्टिंग के दो कॉलम चेक करना होता है, यदि स्टार्टिंग के दो कॉलम सेम पैटर्न को फॉलो करता है तो थर्ड कॉलम भी जो है सेम पैटर्न को फॉलो करेगा और दोनों पैटर्न को फॉलो करते हुए हमें थर्ड कॉलम का आंसर निकाल देना है। तो देखिए स्टार्टिंग के जो तीन नंबर्स हैं इन तीनों को दोस्तों आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब क्वेश्चन मार्क स्थान पर कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम एक्स मान लेंगे और यही हमें पता करना है, बराबर में एक सौ बासठ। अब दोस्तों देखिए आप क्या कीजिए, नाइन और सिक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक्स बराबर में वन सिक्स टू। अब यहाँ पर दोस्तों नौ छः चौवन, ये दोनों यहाँ पर मल्टीप्लाई में है तो दोस्तों बराबर किस साइड में जाकर ये भाग में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर फिफ्टी टू रख दीजिए। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों तीन पचे पंद्रह हो जाएगा और तीन चौक बारह, ठीक है ना, तीन एकम तीन, तीन अठे चौबीस, ठीक है ना, अठारह तीन अठारह तीन चौवन, हमारा यहाँ पर तीन आंसर आ जाएगा, ऑप्शन डी। सेम क्वेश्चन दोस्तों अभी हमने किया है। देखिए इसमें क्या कीजिए आप, स्टार्टिंग के जो तीन नंबर से दोस्तों फर्स्ट कॉलम में, इन तीनों को दोस्तों आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। चार तिया बारह, बारह पच्चीस साठ, ठीक है ना, सिक्सटी आ रहा है यहाँ पर। अब दोस्तों देखिए सेकेंड कॉलम को भी हम चेक करते हैं कि क्या ये सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है। तो देखिए आठ दूनी सोलह और सोलह अठे दोस्तों एक सौ अट्ठाईस होता है। अब थर्ड कॉलम में हम देखते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करेंगे कि फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है, मतलब कि स्टार्टिंग के जो तीन जो नंबर्स है ना, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो हमारा सिक्सटी और एक सौ अट्ठाईस आ रहा है। तो दोस्तों सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हमें थर्ड कॉलम का आंसर निकाल देना है। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर हम एक्स मान लेंगे बराबर में सिक्सटी एट। अब देखिए दो दूनी चार मल्टीप्लाई में एक्स बराबर में सिक्सटी एट, एक्स यहीं रहने दीजिए, सिक्सटी एट अपॉन में फोर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर फोर मल्टीप्लाई हो रहा है, बराबर किस साइड में जाकर दोस्तों ये भाग में चेंज हो जाएगा। चार एकम चार, चार सते अट्ठाईस, सत्रह हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया है दोस्तों, स्टार्टिंग के जो हमारा फर्स्ट कॉलम है इसमें दोस्तों तीन और दो को जो है ना मल्टीप्लाई कर दिया गया है सॉरी तीन और दो को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया गया है, मतलब दोस्तों तीनों को ही यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया गया है। सॉरी यहाँ पर देखिए सात तिया इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, इसी तरीके से दोस्तों चार तिया बारह, बारह सते चौरासी। तो यहाँ पर थर्ड कॉलम में सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हम आंसर निकाल लेंगे, ठीक है ना, is equal to one forty, एक सौ चालीस। अब दोस्तों एक्स ये आप यहीं रहने दीजिए और ये यहाँ पर हमारा सेवेंटी आ गया, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, बराबर किस साइड में जाकर ये भाग में चेंज हो जाएगा। जीरो से जीरो कट गया, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। देखिए ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। स्टार्टिंग के जो फर्स्ट कॉलम है दोस्तों, इसमें स्टार्टिंग के जो फर्स्ट बॉक्स में एंड सेकंड बॉक्स में जो नंबर है ना, इन दोनों को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया गया है। तो पाँच छः तीस और इसमें दोस्तों फोर को जो है ना प्लस कर दिया गया है, तो पाँच छः तीस, तीस और चार चौंतीस। अब सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हम जो है सेकंड कॉलम को चेक करते हैं कि क्या सेम पैटर्न को ये भी फॉलो कर रहा है। अगर करेगा दोस्तों तो फिर ये नियम है हमारा कि थर्ड कॉलम भी सेम पैटर्न को फॉलो करेगा। तो देखिए चार सते अट्ठाईस और अट्ठाईस में जब दो आप प्लस करेंगे तो तीस आ जाएगा। तो देखिए थर्ड कॉलम को सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हम आंसर निकाल लेंगे। आठ या चौबीस और इसमें दोस्तों हम क्या प्लस करें कि हमारा तीस आ जाए। तो देखिए आठ या चौबीस हो जाएगा यहाँ पर, प्लस में एक्स बराबर में तीस, चौबीस प्लस में एक्स बराबर में तीस, एक्स यहीं रहने दीजिए, चौबीस को आप इस साइड लेकर जाएंगे तो प्लस वाला माइनस में चेंज हो जाएगा, तो एक्स बराबर में छः आंसर हमारा आएगा। देखिए ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया है दोस्तों, आठ और चार कितना होता है बारह, बारह में से तीन घटाएंगे तो नौ आ जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों इन दोनों को प्लस कर दिया गया है, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह में से चार घटा दिया गया है। देखिए इन दोनों को पहले आप प्लस कर लीजिएगा, तो यहाँ पर सिक्स और फाइव यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह, और ग्यारह में से दोस्तों चार आप घटाएंगे तो सात आ जाएगा। तो सेम वैसे ही इसको भी करना है, नौ और तीन को आपको प्लस कर लेना है और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आपको एक्स मान लेना है, ठीक है ना, क्योंकि हमें यही तो पता करना है। सॉरी यहाँ पर मैंने एक्स लिख दिया है, यहाँ पर तीन लिखना है आपको। नौ और तीन हमारा बारह हो जाएगा, ठीक है ना, और बारह में से दोस्तों क्वेश्चन मार्क के स्थान पर हमें, सॉरी इसमें से दोस्तों हमें क्या घटाना है, तो हमें इसमें से पाँच घटा देना है, तो यहाँ पर हमारा सात आंसर आ जाएगा, क्योंकि इन दोनों को हम प्लस कर रहे हैं और इसमें से तीन को माइनस करेंगे। इसी तरीके से इन दोनों को हम प्लस करेंगे और सबसे ऊपर में जो नंबर है इनको माइनस कर देंगे, इन दोनों को प्लस कर देंगे और ऊपर में जो सबसे नंबर है उनको माइनस कर देंगे, ठीक है ना, तो सात हमारा आंसर आ जाएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन में थोड़ा सा अलग पैटर्न को फॉलो किया गया है। इसमें हमें क्या करना है दोस्तों, देखिए आप क्या कीजिए, फर्स्ट कॉलम आप इसे मानिए और 92 में से दोस्तों आप जो है ना 70 माइनस कीजिए, ठीक है ना। जब आप दोस्तों बानवे में से 70 घटाएंगे और दोस्तों जब आप 70 में से 48 घटाएँगे तो दोस्तों आपका आंसर जो है ना सेम आएगा। कहने का मतलब ये है कि दोनों साइड जो है ना, दोनों साइड के जो आंसर आएँगे वो इक्वल आएँगे। देखिए अब दोस्तों दोनों साइड जो है ना इक्वल है, मतलब दोनों साइड के जो आंसर आ रहे हैं घटाने पे वो बराबर आ रहे हैं। तो हमें ये नहीं देखना है कि इसमें बाईस आ रहा है और सेकंड कॉलम में क्या आ रहा है, हमें बस ये चेक करना है कि दोनों साइड के जो, दोनों साइड में जो आंसर आए ना वो इक्वल आए, बस हमें यही चेक करना है। अब देखिए इसमें आप क्या कीजिए, हमें क्या करना है, चौंसठ में से दोस्तों आप 53 माइनस कर दीजिए, बराबर में 53 में से दोस्तों आप 42 माइनस कर दीजिए। अब इसमें क्या आएगा वो हमें नहीं चेक करना है, हमें ये चेक करना है कि दोनों साइड में जो आंसर आ रहे हैं वो इक्वल होना चाहिए, ठीक है ना। ये हमारा पैटर्न है। तो यहाँ पर 11 आएगा और यहाँ पर भी 11 आएगा। तो ये देखिए दोस्तों फर्स्ट कॉलम में जो आंसर आया था दोनों साइड में इक्वल था, अब यहाँ पर भी दोनों साइड में इक्वल है। तो सेम वैसे ही जो है थर्ड कॉलम को हमें चेक कर लेना है, सॉल्व कर लेना है। 52 में से आप दोस्तों 45 माइनस कीजिए और दोस्तों देखिए 45 में से हम क्या माइनस करें कि दोनों साइड में जो आंसर आए वो इक्वल आए। अब दोस्तों ये हमारा इक्वेशन बन गया, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, जो आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। बावन में से जब आप 45 घटाएँगे तो यहाँ पर तो दोस्तों हमारा सात आ जाएगा, बराबर में 45 माइनस में एक्स। अब दोस्तों यहाँ पर 45 हमारा प्लस में है तो इस साइड में आकर बराबर किस साइड में आकर दोस्तों माइनस में हो जाएगा, ठीक है ना, और यहाँ पर एक्स हमारा माइनस में रहेगा। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेवन और यहाँ पर 45 हमारा माइनस में हो गया है क्योंकि इक्वल का साइड जो है हमारा चेंज हो गया है। अब देखिए यहाँ पर एक्स माइनस में रहेगा। अब दोस्तों जब आप 45 में से सेवन माइनस करेंगे तो यहाँ पर हमारा 38 आएगा, माइनस में आएगा, बराबर में दोस्तों माइनस में एक्स, माइनस से माइनस कट गया तो एक्स बराबर में अड़तीस हमारा आंसर आ गया, ठीक है ना। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं साइड चेंज करके, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या किया गया है दोस्तों, देखिए फर्स्ट कॉलम में आप देखेंगे ना, यहाँ पर दोस्तों क्या किया गया है, 25 का जो है ना यहाँ पर वर्गमूल निकाल दिया गया है। तो जब दोस्तों आप 25 का वर्गमूल निकालेंगे तो 5 आएगा और 36 का जब आप वर्गमूल निकालेंगे तो 6 आएगा। और दोस्तों इन दोनों को आप प्लस कर दीजिए तो देखिए यहाँ पर हमारा आंसर आ रहा है 11, ठीक है ना। तो फर्स्ट कॉलम इस पैटर्न से हमने यहाँ पर सॉल्व किया। अब सेकंड कॉलम भी दोस्तों सेम पैटर्न से सॉल्व करके देखते हैं क्या कि क्या सेम आंसर आता है। अगर आ जाएगा तो दोस्तों हमारा नियम है कि थर्ड कॉलम भी जो है सेम दोनों पैटर्न को फॉलो करेगा। तो देखिए उनचास का वर्गमूल आप निकालेंगे तो सात आएगा और दोस्तों जब आप 81 इक्यासी का वर्गमूल निकालेंगे तो हमारा कितना आता है, नौ आता है। और जब दोनों को आप प्लस करेंगे तो यहाँ पर हमारा सिक्सटीन आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर दोनों पैटर्न, सॉरी यहाँ पर दोनों कॉलम सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है। तो दोस्तों इन दोनों कॉलम के पैटर्न को फॉलो करते हुए हम थर्ड कॉलम का आंसर निकाल लेंगे। देखिए सोलह का आप वर्गमूल निकाल दीजिए तो चार आ जाएगा सोलह का वर्गमूल, और चौंसठ का जब आप वर्गमूल निकालेंगे तो आठ आ जाएगा। अब इन दोनों को आप प्लस कर दीजिए, जो आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा।
देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया है दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो है ना इन दोनों को प्लस कर दिया गया है, तो कितना होता है, दो और एक तीन होता है। उसके बाद दोस्तों नौ और तीन को जो है ना मल्टीप्लाई कर दिया गया है, तो नौ तिया सत्ताईस। अब देखिए सेकेंड कॉलम को हम चेक करते हैं कि क्या ये सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है। सेम ऐसे ही करेंगे। सबसे पहले दोस्तों तीन और दो को तीन और दो को प्लस कर देंगे तो तीन और दो पाँच हो जाएगा, और उसको क्या करेंगे हम सात से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सात पचे पैंतीस। देखिए यहाँ पर दोनों कॉलम दोस्तों सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है, तो थर्ड कॉलम भी जो है हमारा सेम पैटर्न को फॉलो करेगा। तो स्टार्टिंग में सबसे पहले हमने क्या किया था, इन दोनों को प्लस किया था, ठीक है ना, तो वैसे ही करेंगे, फोर प्लस में एक्स कर देंगे, ठीक है ना, और यहाँ पर दोस्तों जो हमारा आएगा इसको दोस्तों हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे और बराबर में हमारा छत्तीस आना चाहिए, ठीक है ना। इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों फोर जो है ना, फोर से भी मल्टीप्लाई हो रहा है और एक्स से भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तो फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, प्लस में फोर एक्स बराबर में दोस्तों थर्टी सिक्स। अब देखिए यहाँ पर सिक्सटीन प्लस में है, बराबर किस साइड में जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो छत्तीस में से दोस्तों सोलह आप माइनस करेंगे तो बीस आ जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से देखिए तो फोर एक्स बराबर में इस साइड में हमने सिक्सटीन लेकर गए हैं तो ये माइनस में चेंज हो गया है, फोर एक्स बराबर में दोस्तों ट्वेंटी। अब यहाँ पर फोर जो है ना एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो बराबर के साइड में दोस्तों आप सभी जानते हैं कि प्लस वाला जो संख्या है ना बराबर के साइड में जाकर इस साइड में जाकर जो है माइनस में चेंज हो जाता है, और माइनस वाला प्लस में, मल्टीप्लाई वाला डिवाइड में, और डिवाइड वाला मल्टीप्लाई में। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है फोर, इस साइड में जाकर ये भाग में चेंज हो जाएगा, तो एक्स बराबर में हमारा पाँच आंसर आ जाएगा, क्योंकि चार पचे बीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं सिक्स और सिक्स को यहाँ पर दोस्तों प्लस कर दिया गया है, तो छः और छः कितना होता है, बारह होता है। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो है ना चार और आठ को प्लस कर दिया गया है, तो आठ चार बारह हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों हम क्या प्लस करें जिससे हमारा ग्यारह आ जाए, तो एक्स हम प्लस करेंगे क्योंकि क्वेश्चन मार्क का यहाँ पर दिया गया है, तो एक्स आप यहीं रहने दीजिए, ग्यारह में से दोस्तों आप पाँच माइनस कर दीजिए, हमारा आंसर आ गया। देखिए दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है, आप दोस्तों स्टार्टिंग के जो टू नंबर्स जो है ना, दो नंबर्स है, इन दोनों को आपस में आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो देखिए दो तिया छः होता है, और दोस्तों फिर इसको आप उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। कहने का मतलब ये है कि इन तीनों नंबर्स को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है ना। दो तिया छः, छः पचे तीस, ठीक है ना। आप सेम पैटर्न को फॉलो करेंगे, इन तीनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए फाइव वन जा फाइव, और फाइव को आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में फाइव आ गया, ठीक है ना। तो सेम पैटर्न से सेकंड, सेकंड जो यहाँ पर सर्कल है ये भी सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है, तो इसमें भी सेम वैसे ही हमें करना है, तीनों को हमें मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है ना। चार तिया बारह, और बारह को आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में हमारा ट्वेल्व आ जाएगा।
देखिए दोस्तों, ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया है ये देखिए, यहाँ पर जो नंबर्स लिखे हैं दोस्तों, इनके जो अंक है ना, इनके जो डिजिट है, इनके प्लेस को, इनके स्थान को जो है ना चेंज कर दिया गया है। देखिए जो फर्स्ट नंबर पे है दोस्तों, मान लीजिए वन टू थ्री लिख लेते हैं इसको, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि यहाँ पर वन जो है ना, यहाँ पर वन जो है यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पे है, तो देखिए यहाँ पर सेकंड प्लेस पे रख दिया गया है। और देखिए यहाँ पर सेवन जो है सेकंड प्लेस पे है तो इसको थर्ड प्लेस पे लिख दिया गया है, और एट सबसे लास्ट में है उसको सबसे पहले लिख दिया गया है। तो देखिए इसको सबसे लास्ट में जो है तो इसको हम तीन लिखेंगे, और इसको क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हमने दोस्तों वन को यहाँ पर हमने वन माना है तो इसको वन लिखेंगे। अब यहाँ पर सेवन को हमने टू माना है तो इसको हम टू मानेंगे। तो देखिए हमारा जो है ना पैटर्न ये बन रहा है, ये वाला पैटर्न बन रहा है। अब सेकंड को इनको भी हम चेक कर लेते हैं कि क्या ये सेम पैटर्न पर आधारित है या नहीं है। तो देखिए फाइव थ्री फोर बराबर में फाइव फोर फाइव थ्री, तो देखिए सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, चेक कर लेते हैं। तो फाइव दोस्तों यहाँ पर इसको इस तरीके से हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फाइव इसको वन प्लेस पे है, तो देखिए इसको सेकंड प्लेस पे रखा गया है, तो यहाँ पर हम इसको वन लिखेंगे। अब देखिए फोर जब सबसे लास्ट में है उसको सबसे पहले लिखा गया है, तो यहाँ पर थ्री लिख लेते हैं। अब देखिए फोर यहाँ पर थ्री जो है सेकंड प्लेस पे है तो इसको थर्ड प्लेस पे कर दिया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने थ्री को जो है यहाँ पर टू माना था तो इसको हम टू मान लेंगे। देखिए यहाँ पर सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है, कर रहा है ना यहाँ पर, तो सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए दोस्तों थर्ड का हम आंसर निकाल देंगे, ठीक है ना, ठीक है ना। थ्री वन टू इस पैटर्न को फॉलो करेंगे। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो सबसे लास्ट में उसको हम सबसे पहले रखेंगे और जो सबसे पहले है उसको सेकंड प्लेस पे रखेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है टू रखेंगे। अब जो देखिए जो सेकंड प्लेस पे था यहाँ पर उसको हम यहाँ सबसे लास्ट में रखेंगे, तो यहाँ पर नाइन, तो चार सौ उनतीस जो है इसका आंसर आ जाएगा। देखिए ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दोस्तों क्या कीजिए आप, स्टार्टिंग के जो ये फोर है ना इसका आप स्क्वायर कर दीजिए, तो चार चौक सोलह हो जाएगा हमारा। अब दोस्तों लास्ट के जो टू नंबर्स ये आपस में जो मल्टीप्लाई हो रहे हैं इसको आप मल्टीप्लाई मत कीजिए, सेम आप जो है इसको इस तरीके से लिख दीजिए। देखिए अब सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हम सेकंड कॉलम को चेक करते हैं। तो स्टार्ट फर्स्ट सबसे पहले हमने क्या किया था दोस्तों, फर्स्ट नंबर पे जो नंबर है उसका हमने स्क्वायर कर दिया था, तो यहाँ पर आप तीन का स्क्वायर कर देंगे तो नौ हो जाएगा। अब सेवन और फोर मल्टीप्लाई हो रहा है, इसको मल्टीप्लाई मत कीजिए, सेम इस तरीके से लिख दीजिए। अब देखिए यहाँ पर सेम आंसर आ गया। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि फर्स्ट और सेकंड दोनों सेम पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं, तो थर्ड वाला भी सेम पैटर्न को फॉलो करेगा और इन दोनों को फॉलो करते हुए हमें थर्ड का आंसर निकाल देना है। तो दोस्तों आप क्या कीजिए, पाँच का स्क्वायर कर दीजिए और सिक्स एट को वैसे ही आप लिख दीजिए, तो पाँच पच्चीस पच्चीस और सिक्स एट, देखिए ऑप्शन ए हमारा आंसर आ गया। दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस को आज के इस क्लास में हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक ना। तो देखिए जो क्वेश्चंस अभी हमने नहीं किया है, देखिए question number thirty nine, forty, forty one, ये क्वेश्चंस अभी हमने नहीं किए हैं, तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। देखिए काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है दोस्तों, आप क्या कीजिए, 72 में से जब आप माइनस नाइन करेंगे तो दोस्तों 63 आएगा। अब दोस्तों जब हम यहाँ इसमें से नाइन माइनस कर रहे हैं तो इसी तरीके से जो है ना आप सैंतीस में से भी नौ माइनस कर दीजिए तो आपका दोस्तों 28 आ जाएगा। अब दोस्तों इन दोनों को जो है ना एक साथ लिख दीजिए इस तरीके से, तो देखिए तिरसठ सौ हमारा अट्ठाईस आ गया। अब सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए दोस्तों इसको भी वैसे ही सॉल्व करना है, ठीक है ना, इस पैटर्न को हम फॉलो करेंगे। तो देखिए इसमें से भी दोस्तों आप नाइन माइनस कर दीजिए, चौवन में से दोस्तों जब आप नाइन माइनस करेंगे तो यहाँ पर आपका फोर्टी फाइव आएगा। और दोस्तों तेरह में से जब आप माइनस नाइन करेंगे तो यहाँ पर हमारा चार आएगा, ठीक ना। तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं। अब इन दोनों को एक साथ आप लिख दीजिए, ठीक ना, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए दोस्तों हमें थर्ड कॉलम को सॉल्व करना है, क्योंकि ये हमारा नियम है, रूल है। तो देखिए 61 में से दोस्तों आप नाइन माइनस कीजिए, उसके बाद जो आएगा यहाँ पर हम लिखेंगे, और उसके बाद दोस्तों 53 में से आप नाइन माइनस कीजिए, ठीक है ना। तो ग्यारह में से नौ गया दो, अब दोस्तों यहाँ पर हमारे पास पाँच बच गया तो 52 आ गया यहाँ पर। अब यहाँ पर तेरह में से नौ गया चार, अब यहाँ पर फोर बच गया। तो इसको दोस्तों आप इस तरीके से लिख सकते हैं, फाइव टू फोर फोर, ठीक है ना, इस तरीके से लिख सकते हैं। तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया है ना, इनके जो नंबर्स है, इनके जो प्लेस है दोस्तों, इनके स्थान को चेंज कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर ये जो संख्याएं, ये जो डिजिट है, ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इनके स्थान को दोस्तों यहाँ पर चेंज किया गया है। अब देखिए कैसे किया गया है, कौन सा पैटर्न को फॉलो किया गया है, ये हम चेक करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों टू को आप वन प्लेस पे रखिए और इसको सेकंड प्लेस पे रखिए, ठीक है ना, टू वन। और दोस्तों यहाँ पर फोर को जो है ना आधा कर दिया गया है, तो फोर का आधा कितना होता है, फोर का आधा यहाँ पर टू हो जाएगा। देखिए अब दोस्तों इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए जो है ना सेकंड जो ये है क्वेश्चन है हमारा, इसको देखते हैं सॉल्व करके, क्या ये इतना आंसर आ रहा है हमारा छः सौ चौवन, क्योंकि फर्स्ट में तो दोस्तों हमारा आंसर आ गया। तो देखिए सेम पैटर्न को फॉलो करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें इसको वंस प्लेस पे रखना, सबसे पहले इसको रखना है हमें यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पे, ठीक है ना, और फाइव को हमें सेकंड प्लेस पे रखना है। अब इसका आप आधा कर दीजिए तो यहाँ पर चार आ जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर रहे हैं तो देखिए सेम पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं यहाँ पर दोनों क्वेश्चंस, ठीक है ना, दोनों नंबर्स। तो हम दोस्तों इन दोनों पैटर्न को फॉलो करते हुए थर्ड का आंसर निकाल लेंगे।
तो हमें क्या करना है, इसको सबसे फर्स्ट प्लेस पे रखना है और तीन को सेकंड प्लेस पे रखना है और इसका आधा कर देना है, ठीक ना। मतलब इसको इस तरीके से लिख सकते हैं आप, तो एक आ जाएगा। तो सात सौ इकतीस हमारा आंसर आ जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। सो थैंक यू फ्रेंड्स, ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों ऐसे ही और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप करना चाहते हैं तो चैनल पर जाकर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। So thank you, next video मिलते हैं।